हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Shahi Pathshala और मैं हूं BK Singh. Daily hand written important current affairs लेकर आपके बीच उपस्थित होता हूं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला है, ग्यारहवीं सदी के भक्ति आंदोलन के संत श्री रामानुजाचार्य किस दर्शन के प्रतिपादक थे? तो आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा विशिष्टाद्वैतवाद, यानी रामानुजाचार्य जो थे वह किस दर्शन के प्रतिपादक थे? विशिष्टाद्वैतवाद। आप जान रहे हैं कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांस्य निर्मित 216 फुट की मूर्ति रामानुजाचार्य की हैदराबाद में स्थापित किया है, तो इस कारण से ये जो है काफी चर्चा में है। यहां पर प्रमुख आचार्य और उनके दर्शन को भी जानना जरूरी है। अभी हम लोग रामानुजाचार्य से रिलेटेड दर्शन को जान रहे हैं कि उनके प्रतिपादक विशिष्टाद्वैतवाद के प्रतिपादक कौन थे? रामानुजाचार्य। तो यहां पर मैं बता दूं कि शंकराचार्य, याद रखिएगा रामानुजाचार्य नहीं, शंकराचार्य के अद्वैत दर्शन के विरोध में दक्षिण भारत में वैष्णव संतों के द्वारा चार मतों की स्थापना की गई। ये चार मत कौन-कौन से थे? ये थे विशिष्टता द्वैतवाद, द्वैताद्वैतवाद, द्वैतवाद और शुद्धाद्वैतवाद। ये चार थे। अब आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं बता रहा हूं। रामानुजाचार्य, जिसको यहां पर आप देख रहे हैं विशिष्टाद्वैतवाद, ठीक है, के दर्शन के प्रतिपादक थे। उसके बाद माधवाचार्य थे, वो किस दर्शन के प्रतिपादक हुए? द्वैतवाद के। माधवाचार्य द्वैतवाद के, ठीक है। उसके बाद निम्बकाचार्य जो हुए वो द्वैताद्वैतवाद के। निम्बकाचार्य द्वैताद्वैतवाद, माधवाचार्य सिर्फ द्वैतवाद, निम्बकाचार्य द्वैताद्वैतवाद, और फिर हुए वल्लभाचार्य चौदह सौ उनासी ईस्वी में, इन्होंने शुद्धाद्वैतवाद की नींव रखी। वल्लभाचार्य चौदह सौ उनासी ईस्वी में शुद्धाद्वैतवाद, निम्बकाचार्य बारह सौ पचास ईस्वी में द्वैताद्वैतवाद, माधवाचार्य बारह सौ अड़तीस ईस्वी में द्वैतवाद, रामानुजाचार्य ग्यारह सौ अड़तीस ईस्वी में विशिष्टाद्वैतवाद, शंकराचार्य जिनको, जिनके दर्शन के विरोध में ये चार मतों की स्थापना की गई थी, तो शंकराचार्य सात सौ अट्ठासी ईस्वी से लेकर के आठ सौ बीस ईस्वी के बीच में अद्वैतवाद वैष्णव संप्रदाय व अस्मर्थ संप्रदाय की नींव रखी थी उन्होंने, उस दर्शन का प्रतिपादक थे। यानी अद्वैतवाद दर्शन के प्रतिपादक जो है वो शंकराचार्य हुए। अब शंकराचार्य के बारे में थोड़ा सा और जान लीजिए। शंकराचार्य द्वारा चार मठ की स्थापना की गई, वो भारत के चारों दिशाओं में की गई। सबसे पहले दक्षिण भारत में जानते हैं। दक्षिण भारत में एक जगह है श्रृंगेरी, यह मैसूर कर्नाटक में पड़ता है। वहां पर है वेदांत ज्ञान मठ। तो वेदांत ज्ञान मठ की स्थापना शंकराचार्य ने की, मैसूर के श्रृंगेरी मैसूर कर्नाटक में है, ठीक है। यहाँ पर शिव मंदिर है, दूसरा है पूर्वी भारत में, कहां पर? जगन्नाथपुरी में। जगन्नाथपुरी कहां पड़ता है? तो उड़ीसा में। तो वहां पर गोवर्धन है मठ है, गोवर्धन मठ। गोवर्धन मठ में आप जानते हैं गोवर्धन धाम श्री कृष्ण का धाम होता है, तो वहां पर कृष्ण मंदिर है। उसके बाद पश्चिम भारत में है द्वारका। द्वारका जानते हैं आपके गुजरात में पड़ता है, द्वारका गुजरात में। शारदा मठ है वहां पर, शारदा मठ द्वारका गुजरात में, वहां पर भी कृष्ण मंदिर है। उसके बाद उत्तर भारत की बात आती है। उत्तर भारत बद्रिका, बद्रिकाश्रम, बद्रीनाथ जिसको बोलते हैं, तो बद्रीनाथ कहाँ पर है? उत्तराखंड में। वहां पर विष्णु मंदिर है। और कौन सा पीठ है या मठ है? तो ज्योतिष पीठ है या ज्योतिष मठ है वहां पर उत्तराखंड में। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि ये चार मठ की भी स्थापना शंकराचार्य के द्वारा किया गया था। अब आइए हम लोग Current Affairs पर आते हैं। दूसरा है, केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय ने बिहार के सीतामढ़ी में स्थित पुनौरा धाम को स्वदेश दर्शन योजना के अंतर्गत रामायण परिपथ में शामिल कर लिया है। तो आपको यहां पर याद रखिएगा कि रामायण परिपथ में, रामायण परिपथ में किसको शामिल किया गया है, तो आपको याद रखना है पुनौरा धाम को। अच्छा, इस पुनौरा धाम का जो विकास है वो किस योजना के तहत किया जा रहा है? तो आपको यह भी याद रखना है कि पुनौरा धाम का जो विकास है वो प्रसाद योजना के तहत किया जा रहा है। अब पुनौरा धाम इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? पुनौरा धाम इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पुनौरा धाम सीतामढ़ी बिहार में पड़ता है। ठीक है, पुनौरा धाम कहाँ पड़ता है? सीतामढ़ी बिहार में, और यह माता सीता की जन्मस्थली मानी जाती है, इसलिए पुनौरा धाम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा, यहाँ पर हम लोग शंकराचार्य का एक टैगलाइन पढ़ लेते हैं। उन्हों-, उनका कहना था, जब हमारी गलत धारणा, जब हमारी गलत धारणा सही हो जाती है तो दुख भी समाप्त हो जाता है। यानी जिस गलत धारणा में आप बह रहे हैं वो गलत धारणा जब दूर हो जाएगा, जब सही हो जाएगा तो आपका दुख भी दूर हो जाएगा, दुख समाप्त हो जाएगा। यहाँ पर एक जानकारी मैं आप लोगों को दे देता हूं कि 8 पेज के पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूं। आप अब तक भी डाउनलोड नहीं किए तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन में पेज नंबर 49 से लेकर के पेज नंबर 56 तक 8 पेज को डाउनलोड कर सकते हैं। अब आइए नेक्स्ट है, किस मंत्रालय के द्वारा कलाकारों के लिए पेंशन और चिकित्सा सहायता की योजना संचालित की जाती है? तो किस मंत्रालय के द्वारा किया जाता है कलाकारों के लिए पेंशन और चिकित्सा सहायता योजना? तो ये संस्कृति मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। ठीक है, इसको मैंने Current Affairs में क्यों शामिल किया है? क्योंकि केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री श्री जी किशन रेड्डी ने कलाकारों के लिए पेंशन और चिकित्सा सहायता योजना के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि वैसे सहायता वृद्धजन कलाकारों जिनकी आयु 60 वर्ष से अधिक है और वार्षिक आय अड़तालीस हजार रुपये से कम है, उनको पेंशन और चिकित्सा सहायता जो है प्रदान किया जाएगा। ठीक है, ये भाषण सत्र में जब प्रश्नकाल होता है तो उस समय ये चर्चा हुआ था, इसलिए इसको यहाँ पर शामिल किया गया।
अब आइए अगला प्रश्न है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने 7 फरवरी 2022 को मिशन इंद्रधनुष 4.0 लॉन्च किया है। इस मिशन का उद्देश्य 2 साल तक के बच्चों को और गर्भवती महिलाओं के लिए पूर्ण टीकाकरण सुनिश्चित करना है। तो यहां पर आपको पूछा जा सकता है कि मिशन इंद्रधनुष जो है किससे संबंधित है, तो आपको याद रखिएगा कि यह किससे संबंधित है, टीकाकरण से संबंधित है। मिशन इंद्रधनुष 4.0 किससे संबंधित है, टीकाकरण से संबंधित है। अच्छा, यह इसका उद्देश्य क्या है, यह भी पूछा जा सकता है। तो मिशन इंद्रधनुष 4.0 का जो उद्देश्य है वो बच्चों और गर्भवती महिलाओं के लिए पूर्ण टीकाकरण सुनिश्चित करना, ये उद्देश्य हो जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट है, किस देश में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने आरक्षण के लिए 50% ऊपरी सीमा तय की है? तो 50% ऊपरी सीमा की है, तो किस केस में किया है सर्वोच्च न्यायालय ने ऐसा? तो इंदिरा साहनी मामला उन्नीस सौ बिरानवे में ऐसा किया है। ठीक है, फिर से मैं यहां पर बोल दूं कि किस केस में, किस केस में आपको केस का नाम बताना है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने आरक्षण के लिए 50% ऊपरी सीमा तय किया है, यानी अधिकतम आरक्षण की जो सीमा है वह 50% हो सकता है, 50% से ज़्यादा नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये केस है इंदिरा साहनी मामला या इंदिरा साहनी केस उन्नीस सौ बिरानवे। यहाँ पर थोड़ी जानकारी और भी दे दूं कि हुआ क्या था, ये चर्चा में क्यों है, इसलिए कि हाल ही में नील ऑरेलियो नल्स, ठीक है, नील ऑरेलियो, नील ऑरेलियो नन्स बनाम भारत संघ मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में नीट एनआईआईटी के तहत आवंटित मेडिकल कॉलेज सीटों के अखिल भारतीय कोटा में अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण की वैधता बरकरार रखी है। ये केस चल रहा था, उसका निर्णय आ गया है, जिस कारण से ये खबर चर्चा में था, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर शामिल किया है। अब आइए अगला है, बिहार से रिलेटेड प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बिहार का तीसरा रेल सह सड़क पुल, क्या नाम है, श्री कृष्ण सेतु का उद्घाटन किस जिला में किया गया है? तो श्री कृष्ण सेतु का उद्घाटन जो है यह मुंगेर जिला में किया गया है। मुंगेर जिला पूर्वी बिहार का जिला है। तो रेल सह सड़क पुल का उद्घाटन जो है मुंगेर में हुआ है और सेतु का क्या नाम है, श्री कृष्ण सेतु। दोनों बात याद रखना है, श्री कृष्ण सेतु, ये सेतु का नाम भी, और किस जिला में हुआ है, मुंगेर जिला में भी, ये भी याद रखिएगा। मुंगेर जिला में एक और काम हुआ है जमालपुर में कि नए सुरंग का निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। ठीक है, सुरंग को टनल बोलते हैं। आइए अब अगला है, जेएनयू की यहां पर छूट गया है, पहली महिला कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? तो जेएनयू की पहली महिला कुलपति के रूप में शांतिश्री धूलीपदी पंडित को नियुक्त किया गया है। तो शांतिश्री धूली पंडित बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है क्योंकि यह पहली महिला क्या है, कुलपति है। तो जेएनयू की पहली महिला कुलपति है श्री शांतिश्री धूलीपति पंडित। अच्छा, ये जेएनयू की तेरहवां कुलपति है, यह भी याद रख सकते हैं।
अब आइए अगला है, रिवर सिटी अलायंस किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो रिवर सिटी अलायंस जो है यह जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। बात यह है कि जितने भी शहर किसी नदी के किनारे बसा हुआ है उसको इंटरलिंक करने के लिए इस योजना का शुरुआत किया गया। कौन सी योजना? रिवर सिटी अलायंस। ठीक है, वैसे शहर जो किसी नदी के किनारे हैं उन सभी शहरों को आपसी कनेक्शन देना, यानी एक दूसरे के बीच सहयोग बढ़ाने को सीटर रिवर सिटी अलायंस नाम दिया गया है। और यह पहल किसकी है? जल शक्ति मंत्रालय की। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर जो है, नए ब्रांड एम्बेसडर जो है किसको नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा ये आपके चाहते हैं अक्षय कुमार। ठीक है, एक्शन मारधाड़ से भरपूर अक्षय कुमार को जो है उत्तराखंड का नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। आइए अब नेक्स्ट है, हाल ही में भारत से कौन सा देश 420 ब्रॉड गेज रेलवे वैगन खरीदेगा? तो यहां पर आपको याद रखना है कि रेलवे वैगन क्या होता है? वैगन होता है जो माल ढुलाई के लिए रेलवे का जो बोगी होता है, कोच होता है ना, उसको वैगन बोलते हैं। ब्रॉड गेज का मतलब हुआ रेलवे की तीन लाइनें हैं, बड़ी, मध्यम और छोटी। पुराने समय में, अंग्रेज के समय में छोटी रेलवे लाइन बिछाई गई थी। धीरे धीरे अब लगभग सभी जगह बड़ी रेलवे लाइनें हैं। तो जो वर्तमान में आप रेलवे लाइन देख रहे हैं इसी को बोलते हैं ब्रॉड गेज। तो 420 ब्रॉडगेज रेलवे वैगन जो है कौन खरीदेगा भारत से? तो बांग्लादेश खरीदेगा। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट है, फरवरी 2022 में भारत ने एडीबी से कितना ऋण लिया है? ठीक है, फरवरी 2022 में एडीबी, एडीबी का फुल फॉर्म क्या होता है? एशियन डेवलपमेंट बैंक, यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक से भारत क्या किया है? ऋण लिया है। कितना ऋण लिया है? तो ये लिया है चार सौ चार दशमलव छः बिलियन डॉलर। यह रिकॉर्ड स्तर पर दर्ज ऋण है, बहुत बड़ी ऋण है, चार दशमलव छः बिलियन डॉलर। अब आइए ये पॉइंट आप याद रखिएगा, जितने भी आंकड़ेगत प्रश्न होते हैं मैं बार बार कहता हूं कि उसको विशेष ध्यान देकर आप याद रखेंगे। हो सके तो आप अलग से एक कॉपी रखिए जिसमें आंकड़ेगत प्रश्नों को एक जगह लिख कर रखिए, क्योंकि डाटा आप सबसे जल्दी सबसे तेजी से भूलते हैं, ऐसा मुझे लगता है। आइए उसके बाद अगला है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ओआईसी ने साल 2028 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों के लिए कितने नए खेलों को शामिल करने की मंजूरी प्रदान की है? बिहार के बीपीएससी वाले छात्र के लिए यहां पर यह याद रखना आपको बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि तीन खेलों को शामिल किया है और यदि तीनों को विकल्प में दे दिया जाए तो आपका जो विकल्प ई हुआ करता है वहां पर वो हावी हो जाएगा और आप क्या करेंगे, एक दो यदि याद रहेगा तो आपको लगे, यदि एक ही याद रहेगा तो कहिएगा कि ये सही है, तो वहां पर क्या होगा, आपका उत्तर गलत हो जाएगा। इसलिए यहां पर याद रखिएगा कि कौन-कौन से खेल को शामिल किया गया। तीनों लगभग एक ही टाइप का है, सफरिंग है, स्केटबोर्डिंग है और स्पोर्ट क्लाइंबिंग है। तो ये तीन खेल है जिसको ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के लिए जो है शामिल कर लिया गया है। अच्छा, 2028 का जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है यह कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो यह भी जान लीजिए कि लॉस एंजल, ये अमेरिका का, संयुक्त राज्य अमेरिका का एक शहर है लॉस एंजल्स, वहीं पर वर्ष 2028 के लिए ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन किया जाएगा। तो ये था हमारा आज का Current Affairs. आप आइए जानते हैं आज के इतिहास को। तो यहाँ पर देखिए आज का इतिहास क्या कहता है। तो आज का इतिहास कहता है अंडमान में, ठीक है, सन दिया हुआ है, साल दिया हुआ है 1872, और आज दिन कौन सा है? तो 8 फरवरी 2022, यानी 8 फरवरी 1872 ईस्वी को अंडमान में काला पानी की सजा काट रहे शेर अली ने सेलुलर जेल में, ठीक है, काला पानी की सेलुलर जेल में भारत के वायसराय लॉर्ड मेयो की हत्या कर दी थी। आज का दिन बहुत दर्दनाक रहा होगा, नहीं? तो कोई बात नहीं, ये जरूरी भी था। बहुत अंग्रेजों ने भारतीयों पर क्रस किया था, तो उसी सिलसिले में इनको गुस्सा आया होगा और लॉर्ड मेयो को हत्या कर दी होगी। आज के लिए इतना ही। बने रहिए Shahi Pathshala के साथ और उठाते रहिए Current Affairs का लाभ। बने रहिए Shahi Pathshala के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।